Hey guys, welcome to cooking khabir. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी snack की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो कि मिनटों में बन के रेडी हो जाता है। इस snack का नाम मैंने रखा हुआ है Crunchy idli mad angle, क्योंकि ये बची हुई इडली से बनाया हुआ है। ये ऊपर से बहुत ही ज़्यादा क्रंची है, बहुत ही टेस्टी बनी हुई है, बहुत ही ईजी इसको बनाना। तो चलें फिर वीडियो शुरू करते हैं और बनाते हैं ये टेस्टी सा चटपट सा snack, जिसको आप स्टोर करके हफ्तों तक भी रखेंगे ना तब भी ये ऐसे ही क्रंची रहेगा, सॉफ्ट बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। तो इस Crunchy idli mad angles को बनाने के लिए मैंने बची हुई इडली को इस तरीके से ट्रायंगल शेप में कट किया हुआ है, ठीक है। इडली बनाने का पूरा तरीका मैंने एक वीडियो में आपके साथ शेयर किया हुआ है, क्विक एंड इजी, बहुत ही सॉफ्ट इडली बना के आपको बताया हुआ है। आप उस वीडियो को देख सकते हैं, मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, आप वहाँ से जाके देख सकते हैं। तो अब इस इडली को जो है हमने इस तरीके से कट किया हुआ है। अब इसको हमने डीप फ्राई करना है। डीप फ्राई करने के लिए मैंने रिफाइंड ऑयल को बहुत ही अच्छे से गर्म किया हुआ है, उसके अंदर हमने इस mad angles को डाल देना है और इसको हमने मीडियम फ्लेम पर रख के बहुत ही अच्छे से फ्राई करना है जब तक कि लाइट गोल्डन नहीं होने लगेगा तब तक, ठीक है। थोड़ी थोड़ी देर पे आप इसको चलाते हुए अच्छे से फ्राई कर लें। बस फिर जब ये इस तरीके से गोल्डन फ्राई हो जाए तब हमने इसको तेल में से निकालना है और गर्मा गर्म सर्व करना है। इसके ऊपर मैं ये रेडीमेड पास्ता मसाला डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसके अंदर चाउमीन मसाला भी डाल सकते हैं, या फिर ये जो मैंने होममेड मसाला बनाया हुआ था आप इसको भी यूज़ कर सकते हैं, या सिर्फ सॉल्ट पेपर भी डाल के इसको सर्व कर सकते हैं। ऐसे भी ये बहुत ही टेस्टी लग रहा है और बनाने में वाकई बहुत ही ज़्यादा ईजी है। आप भी एक बार इस snack को ज़रूर ट्राई करें, I am sure आपको भी ये बहुत पसंद आने वाला है। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो और रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching.